स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HP General Studies पर। Himachal प्रदेश की ज्योग्राफी पर यह पहला लेक्चर है। सबसे पहले हम Himachal प्रदेश के माउंटेन पासिस यानी पहाड़ी दर्रों के बारे में जानेंगे। इस वीडियो में धौलाधार रेंज के उन माउंटेन पासिस पर फोकस किया गया है जो जिला कांगड़ा और चंबा को जोड़ते हैं। सबसे पहले यह जान लेते हैं कि पास होता क्या है। आसान भाषा में कहें तो माउंटेन पास यानी Pahadi Darra वह सबसे आसान रास्ता है जिसका प्रयोग करके एक पर्वत श्रृंखला को पार किया जा सकता है। Himachal में पहाड़ी दर्रे को पार करते समय रास्ते में आए सबसे ऊंचे स्थान को जोत कहते हैं। जोत पर ही देवी देवता का मंदिर स्थापित होता है। साइनो तिब्बतियन भाषाओं में पहाड़ी दर्रे को ला कहते हैं, जैसे रोहतांगला, कुंजुमला, बड़ा लाचाला। चलिए अब Himachal प्रदेश के मैप पर धौलाधार पर्वत श्रृंखला की लोकेशन जान लेते हैं। तो Himachal में धौलाधार पर्वत श्रृंखला कुछ इस प्रकार स्थित है। Himachal प्रदेश की वेस्टर्न यानी कि पश्चिमी तरफ यह कांगड़ा और चंबा डिस्ट्रिक्ट की सीमा का निर्धारण करती है। इस वीडियो में हम कांगड़ा और चंबा डिस्ट्रिक्ट की सीमा बनाने वाली धौलाधार पर्वत श्रृंखला के इस क्षेत्र में मौजूद पहाड़ी दर्रों पर फोकस करेंगे। तो कांगड़ा चंबा को जोड़ने वाले 16 यानी कि 16 पासिस इस समय आपकी स्क्रीन पर हैं। सबसे पहले आपके लिए यह जानकारी है कि किसी भी पुस्तक में चंबा को कांगड़ा से जोड़ने वाले 6 से 7 दर्रों से ज़्यादा पासिस नहीं दिए गए हैं। तो कांगड़ा को चंबा से जोड़ने वाले पासिस हैं चुवाड़ी, बोहर, कनकोट, बलेणी, मणक्याणी, गज, Bheem Ghasutdi, इंद्रहार, कुंडली, तोरल, तलांग, सिंघड़, Waru, Jalsu, Thamsar, Nikora. कुछ जानी मानी किताबों में जैसे वंडरलैंड Himachal में आपको Toral pass की जगह Tori Pass लिखा मिलेगा, जो कि टेक्निकली इनकरेक्ट है, लेकिन Himachal Pradesh public service commission के द्वारा वही फैक्ट माना जाएगा जो कि इस किताब में लिखा है। मतलब तोरल और Tori Pass को परीक्षा की दृष्टि से एक ही माना जाए। हालांकि Tori Pass पूर्णतः चंबा में स्थित है और Toral pass से अलग है। चलिए अब अच्छे से समझते हैं कि यह पासिस कहाँ पर स्थित हैं और यह किन स्थानों को जोड़ते हैं। तो यह है हमारा भारत और भारत के उत्तर यानी नॉर्थ में स्थित है हमारी देवभूमि Himachal प्रदेश। हम Himachal प्रदेश में धौलाधार श्रृंखला के वेस्ट यानी पश्चिम से शुरू होकर पूर्व की ओर यानी ईस्ट की तरफ सभी पासिस को कवर करते हुए चलेंगे। कांगड़ा चंबा सीमा पर वेस्टर्न मोस्ट यानी कि सबसे पश्चिमी दर्रा चुवाड़ी है। इस दर्रे पर पक्की सड़क मौजूद है और यह नूरपुर से चंबा आने जाने के लिए प्रयोग में आता है। इस दर्रे की ऊंचाई 2880 यानी 2880 मीटर्स है। धौलाधार पर्वत श्रृंखला पर इसके बाद Bohar pass है जिसकी ऊंचाई 3400 यानी कि 3400 मीटर्स है। इसके बाद Kankot pass है जिसकी ऊंचाई 3950 यानी कि 3950 मीटर्स है। इसी श्रृंखला में अगला पास Baleni pass है जिसकी ऊंचाई 3710 यानी 3710 मीटर्स है।
इसके बाद Manikiani pass है जिसकी ऊंचाई 4250 यानी 4250 मीटर्स है। इसके बाद Gaj pass है जिसकी ऊंचाई 3990 यानी 3990 मीटर्स है। इसके बाद Bheem Ghasutdi pass है जिसकी ऊंचाई 4580 मीटर यानी कि 4580 मीटर्स है। अगला पास इंद्रहार पास है जिसकी ऊंचाई 4350 मीटर यानी कि 4350 मीटर्स है। इसके बाद Kundli pass है जिसकी ऊंचाई 4550 यानी कि 4550 मीटर्स है। अगला पास Toral pass है जिसकी ऊंचाई 4575 यानी कि 4575 मीटर्स है। इसके बाद Talang pass है जिसकी ऊंचाई 4250 यानी 4250 मीटर्स है। अगला पास Singhar pass है जिसकी ऊंचाई 4315 यानी 4315 मीटर्स है। इसके बाद Waru pass है जिसकी ऊंचाई 3850 यानी 3850 मीटर्स है। अगला पास Jalsu pass है जिसकी ऊंचाई 3600 मीटर यानी 3600 मीटर्स है। इसके बाद Thamsar pass है जिसकी ऊंचाई 4572 यानी 4572 मीटर्स है। कांगड़ा चंबा सीमा पर सबसे पूर्वी पास Nikora pass है जिसकी ऊंचाई 4750 यानी 4750 मीटर्स है। चलिए अब इस क्षेत्र के मुख्य स्थानों की लोकेशन भी देख लेते हैं। तो यहाँ आपका नूरपुर है और चौवाड़ी पास से होते हुए आप चंबा पहुँच सकते हैं। धर्मशाला यहाँ और शाहपुर यहाँ पर स्थित है। जिला चंबा का होली नामक स्थान कई दर्रों के रास्तों का शुरुआती या अंतिम बिंदु है। भरमौर यहाँ पर स्थित है और मणिमहेश कैलाश यहाँ पर स्थित है। बैजनाथ यहाँ पर स्थित है। चलिए अब इस क्षेत्र की ज्योग्राफी की पूर्ण समझ के लिए थ्री डी व्यू देखते हैं। इसके बाद हम एक शॉर्टकट के माध्यम से इन सभी दर्रों के नाम आसानी से याद कर लेंगे। तो चलिए अब इन सभी दर्रों के नाम याद कर लेते हैं। तो पासिस के नाम याद करने के लिए बनाए गए सभी शॉर्टकट्स में जो शॉर्टकट का पहला अक्षर होगा वह यह बताएगा कि यह पासिस किन दो स्थानों को जोड़ते हैं। जैसे इस शॉर्टकट में सबसे पहला अक्षर कांचा है, तो कांचा का मतलब संजय दत्त नहीं बल्कि कांगड़ा और चंबा है। इन पासिस को याद रखने की ट्रिक है, कांचा तोड़े मन की कुंडली, मलंग वारे चांदी बहुत, इंद्र शिंगारे कान की बाली, भीम थाम सिर निकाले गज जल से।
एक बार फिर से सुन लीजिए। कांचा तोड़े मन की कुंडली, मलंग वारे चांदी बहुत, इंद्र शिंगारे कान की बाली, भीम थामसिर निकाले गज जल से। चलिए अब यह जान लेते हैं कि किस शब्द में किस पास का नाम छिपा है। तो कांचा का अर्थ है कांगड़ा और चंबा, ताकि आपको यह याद रहे कि यह ट्रिक कांगड़ा और चंबा के दर्रों के लिए है। तोड़े से बनेगा आपका Toral pass, मनकी से Manikiani pass, कुंडली से Kundli pass, मलंग से याद रख लेना है अपने Talang pass, वारे से याद रख लेना है Waru pass, चांदी से याद रखना है चुवाड़ी पास, बहुत से याद रखना है Bohar pass, इंद्र से याद रखना है इंद्रहार पास, शिंगारे से याद रखना है Singhar pass, कान की से याद रखना है Kankot pass, बाली से याद रखना है Baleni pass, भीम से याद रखना है Bheem Ghasutdi pass, थाम सिर से याद रखना है Thamsar pass, निकाले से याद रखना है Nikora pass, गज से याद रखना है Gaj pass और जल से याद रखना है Jalsu pass. चलिए अब इस ट्रिक को करते हैं फिट आपके दिमाग में एक कहानी के माध्यम से। तो कांचा बहुत कंजूस था, लेकिन उसने अपने मन की इस कंजूसी की कुंडली को तोड़ दिया। ऐसा करने से वह मस्त मलंग हो गया और उसने अपनी चांदी बहुत लोगों में वार दी या बांट दी। इंद्रदेव का तो काम ही श्रृंगार का है, तो इंद्रदेव की कान की बाली को श्रृंगारते हुए की एक छवि आपने अपने दिमाग में बना लेनी है। ट्रिक की अंतिम कहानी में भीम पानी में से सर से पकड़कर गज यानी हाथी पानी से बाहर निकाल रहे हैं। यह छवि भी आपने अपने दिमाग में फिट कर लेनी है। इस तरह हमारा पूरा शॉर्टकट कांचा तोड़े मन की कुंडली, मलंग वारे चांदी बहुत, इंद्र शिंगारे कान की बाली, भीम थामसिर निकाले गज जल से, आपके दिमाग में अब सेट हो चुका है। हमें उम्मीद है कि परीक्षा में यदि इन सोलह दर्रों में से कोई दर्रा पूछा जाएगा तो अब आपका प्रश्न गलत नहीं होगा। आपके अभ्यास के लिए कुछ प्रश्न यहाँ दिए गए हैं। इन प्रश्नों के उत्तर नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। यदि इस वीडियो से आपकी Himachal geography की समझ बढ़ी हो तो आपके अपने चैनल HP General Studies को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। यूट्यूब चैनल की कम्युनिटी टैब के अंतर्गत डेली क्विज चलाई जा रही है। क्विज की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन इनेबल करना ना भूलिएगा। महंगे कोचिंग सेंटर्स में Himachal geography के नाम पर आपको रटने के लिए चार पांच टेबल्स पकड़ा दिए जाते हैं। यदि आपको बिल्कुल फ्री में Himachal geography को इस तरह पढ़ने में मज़ा आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। Himachal जी के रटने में असमर्थ रहे अभ्यर्थियों के साथ इस वीडियो को ज़रूर ज़रूर शेयर करिएगा। यदि आप इस वीडियो को आपके अपने HP General Studies के Facebook पेज पर देख रहे हैं तो आपके अपने पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलिएगा। बाकी आप निश्चिंत रहें, Himachal geography के सभी टॉपिक्स को इसी प्रकार डेप्थ में कवर किया जाएगा। अंत में आप सब में निहित ज्ञान को प्रणाम। राम सत।